Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma केस में एक और बड़ा अपडेट सामने आया है। दोस्तों, आखिरकार पुलिस वालों के हाथ में लग चुका है tunisha sharma का लिखा हुआ आखिरी लेटर, जिसमें लिखा है Sheezan Khan का नाम। जी हाँ दोस्तों, tunisha sharma ने अपने हाथों से ये आखिरी खत लिखा जो आखिरकार मुंबई police के हाथों बरामद किया गया। मुंबई police काफ़ी ज़्यादा इस मामले को गहराई से और बहुत ही ज़्यादा सीरियस होकर इस मामले की जांच कर रही है। हर एक एंगल को सही से एग्जामिन किया जा रहा है और इन्वेस्टिगेशन बहुत ही तेज़ी से की जा रही है। वेल दोस्तों, मुंबई police ने पहले भी ये बात कही थी कि अक्सर ऐसा होता है कि जब लोग खुद से अपनी मर्ज़ी से जान देते हैं तो हमेशा ही एक लेटर, एक नोट छोड़कर जाते हैं जिसमें उनके जाने की वजह होती है। लेकिन tunisha sharma ने अचानक से ही अपने काम की जगह पर, यानी कि alibaba दास्तान काबुल, जिस सीरियल में वो लीड एक्ट्रेस का किरदार निभाती हैं, उस सेट के मेकअप रूम में अचानक ही अपनी जान दे दी और वहाँ पे किसी भी तरीके का कोई लेटर, कोई नोट नहीं मिला, जो कि काफ़ी ज़्यादा अचंभित कर रहा था। काफ़ी हैरानी भी हुई। वेल दोस्तों, लगातार जो police है वो बार-बार alibaba के सेट पर जाकर छानबीन करती है और उन्हें आखिरकार कामयाबी हासिल होती है जब उनके हाथों लगता है एक लेटर। जी हाँ दोस्तों, मरियम यानी कि tunisha sharma का सुसाइड लेटर आखिरकार हाथ लगा है police के। उन्होंने बताया है कि उस लेटर में एक साइड Sheezan Khan का नाम बड़ा-बड़ा लिखा हुआ है और वहीं दूसरी साइड Sheezan Khan के लिए एक मैसेज छोड़ा है tunisha sharma ने। आखिर वो क्या है मैसेज? उस मैसेज ने ही पूरी की पूरी कहानी पलट दी है। वेल दोस्तों, आपको बता दें कि कागज़ का एक टुकड़ा है जिसमें एक तरफ Sheezan Khan का बड़ा-बड़ा नाम बहुत ही खूबसूरत तरीके से लिखा गया है और अगले ही साइड यानी कि पन्ने के दूसरे हिस्से में सिर्फ और सिर्फ एक लाइन लिखी है और वो लाइन है Sheezan is very lucky to have me. Well अगर आपको उनके एग्जैक्ट वर्ड्स बताएं तो उन्होंने लिखा है he is blessed to have a co star like me woohoo, यानी कि वो कहीं ना कहीं इस बात से बहुत खुश हैं कि ये बहुत ब्लेस्ड है, यानी कि Sheezan Khan बहुत ब्लेस्ड है कि उसे मेरी जैसी एक को स्टार मिली है। दोस्तों, कहीं ना कहीं इस बात से अंदाज़ा लगता है कि वो कितना ज़्यादा खुश थी या फिर वो Sheezan Khan को कितना अपना मानती थी। लेकिन अभी भी सवाल वही का वही है कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि तुनिशा ने अपनी जान दे दी। क्या कहेंगे आप इस लेटर पर? आपको इसमें क्या इमोशंस नज़र आ रहे हैं? क्या छुपा होगा इस एक लाइन के पीछे? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं अपने व्यूज़। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।